समय समय पर जनता के मुद्दों को लेकर शिवराज सरकार को आईना दिखाने वाले मैहर के बीजेपी विधायक नारायण त्रिपाठी ने एक बार फिर शिवराज सरकार के साथ ही बीजेपी को भी अल्टीमेटम दे दिया है, जहां उन्होंने MP NEWS के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए कार्यशैली में सुधार न करने पर आने वाले चुनाव में बीजेपी को परिणाम भुगतने की चेतावनी दे डाली है।
मध्य प्रदेश में एक कद्दावर विधायक ऐसे भी मौजूद हैं जो कि कई मुद्दों पर अपनी ही पार्टी को आईना दिखा देते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मैहर से बीजेपी विधायक नारायण त्रिपाठी जी की। वे आज हमारे साथ MP NEWS के स्टूडियो में मौजूद हैं। सीधे जुड़ेंगे उनसे और बातचीत करेंगे। विधायक जी, आपके बारे में ऐसा कहा जाता है कि आप पार्टी के लिए नहीं बल्कि जनता की सेवा के लिए राजनीति करते हैं, क्या कहना है आपका?
होना भी चाहिए। धन्यवाद। मैं कोई पार्टी से नहीं पैदा हुआ, मैहर के लोगों ने मुझे आशीर्वाद दिया <clears throat> और चार चार बार मुझे अलग-अलग दल से, तीन बार तीन अलग दल से बनाने का काम किए। तो मैं तो मैहर के लोगों की परेशानियां, मैहर के लोगों की समस्याएं मेरे लिए सबसे प्रधान हैं। दल और टिकट सेकंड में आता है। तो मैं मैहर के लिए हूँ, जो मुझे जिम्मेदारी मिली है उनके लिए काम करता हूँ, उनके लिए लड़ाई लड़ता हूँ, क्षेत्र के लिए जहाँ जो बात आती है वो करता हूँ। फिर इसके बाद जो आता है, जिला आता है, बिंद आता है, तो बिंद के लिए भी फिर काम करता हूँ।
कई मुद्दों पर आप पार्टी के खिलाफ ही बयानबाजी दे देते हैं, ऐसे में आपको डर नहीं लगता कि संगठन आपके खिलाफ अनुशासन को लेकर कार्रवाई कर सकता है?
मैं पार्टी के खिलाफ कोई बगावत नहीं करता। पार्टी के एजेंडे पर आधारित, पार्टी की नीतियों पर आधारित, पार्टी की घोषणाओं पर आधारित, पार्टी की बातों पर आधारित, पार्टी के नेताओं की जिम्मेदारी पर उन बातों को मैं रख देता हूं। और जब मैं बात रख देता हूं तो उसको बागी या बिगड़े बोल या बिगड़े तेवर या बगावत आदि जैसे शब्दों से मुझे सम्मानित कर दिया जाता है। तो मैं तो सिर्फ आईना दिखाने का काम करता हूँ, जहाँ गड़बड़ी है वो बताने का काम करता हूँ। किसको अच्छा लगता है किसको बुरा लगता है ये मैं नहीं जानता।
मध्य प्रदेश में अघोषित बिजली कटौती को लेकर सबसे पहले आपने ही आवाज़ उठाई थी, परंतु अभी भी मध्य प्रदेश में अघोषित बिजली बिल जारी है। क्या वापस से आप सरकार को आईना दिखाएंगे?
देखिए, बिजली की समस्या बड़ी विकट है। बिजली जो है, बिजली विभाग एक तरह से पुराने जो साहूकार लोग होते थे, <clears throat> साहूकार जैसे बिजली विभाग है। बिजली विभाग एक महीना की उधारी देता है, एक महीना के बाद सर टैक्स चालू करता है और लगातार जितने दिन बढ़ता जाता है उतने दिन टैक्स वसूलता रहता है। जो साहूकार होते थे पहले के ज़माने के, वो साहूकार इस तरह लोगों को लूट लेते थे, घर दुआर, लड़के, कपड़े वपड़े, बर्तन वर्तन सबकी नीलामियाँ गिरवी कर दिया करते थे। तो साहूकार को ख़त्म किया सरकार। अब सरकार बिजली विभाग को फिर साहूकार के रूप में प्रकट कर दिया और बिजली विभाग के जो अधिकारी हैं, जेई, एई, एससी, ये सब बेचारे और लाचार हैं। इनको जिम्मेदारी दी जाती है कि पैसा वसूलो, वसूल कर बिजली विभाग को दो, चाहे लूटो चाहे जो करना वो करो, बिजली दो या ना दो, पर ये पैसा वसूलना है। ये जिम्मेदारी बिजली विभाग की इन कनिष्ठ कर्मचारियों की। बिजली विभाग के जो बड़े अधिकारी हैं उनके ऊपर जब तक सरकार कड़ाई से कार्रवाई नहीं करेगी, उनके तरफ नहीं देख, ट्रांसफार्मर है नहीं, खंबे है नहीं, एबी स्विच है नहीं, ट्रांसफार्मर है नहीं, तो जब कुछ है नहीं तो बिजली चलेगी कैसे? बिजली तो पूरे प्रदेश में, मैं तो जहाँ तक अपने बिंद की बात करूँ, बिंद बुंदेलखंड महाकौशल, वहाँ बिल्कुल बिजली नहीं, किसान परेशान है, किसान की खेती चौपट है, आदमी बिजली का बिल दे कैसे? बिजली नहीं तो बिल नहीं, जितनी बिजली उतना बिल, ये तमाम चीज़ें चालू होंगी। बिजली विभाग को सुधरना पड़ेगा, सरकार को गंभीरता से ध्यान देना पड़ेगा। इसको नाटक नौटंकी मजाक में न ले जाएं। कभी कोई बात मैं करता हूँ तो उसको बोल दिया जाता है कि, कि नारायण त्रिपाठी बवंडर मचाते हैं, बिजली की समस्या नहीं है। और बिजली की समस्या मैं चुनौती देता हूँ बिंद के पूर्व इस मध्य प्रदेश के नेताओं को कि वो बोल दें कि हमारे क्षेत्र में बिजली की समस्या नहीं है। तो बिजली की समस्या है तो उस समस्या के लिए मुझे अपने क्षेत्र में रहना है, अपने क्षेत्र में राजनीति करना है। राजनीति भी ना करूं तो अपने क्षेत्र के लोगों के बीच में रहना है। मैं झूठ बोलूंगा तो मैं उनको मुंह न दिखा पाऊंगा, मैं जवाब क्या दूंगा? तो इसलिए मुझे बोलना पड़ता है। और फिर मैं सरकार को भी कहना चाहूँगा कि 2003 का परिणाम कांग्रेस का भारतीय जनता पार्टी भी देख ले कि सिर्फ वही कारण है जो 15 साल हो गए कोई कहीं कांग्रेस का नामो निशान नहीं दिख रहा, तो भारतीय जनता पार्टी सुधर जाए, नहीं उसको भी यही परिणाम देखना पड़ेगा, भोगना पड़ेगा।
छत्तीसगढ़ की तर्ज पर आप भी विंध्य क्षेत्र की मांग कर रहे हैं, क्या वाकई में आपको लगता है विकास के लिए इसकी ज़रूरत है?
छत्तीसगढ़ स्टेट बना, मैं अटल जी को धन्यवाद और बधाई देता हूं कि 3 स्टेट बनाए, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, तीनों स्टेट का विकास हुआ। मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, लोग बोलते थे कैसे चलेगा छत्तीसगढ़, आज छत्तीसगढ़ चले जाएं तो रायपुर, दुर्ग, भिलाई पता नहीं चलता। तो इस तरह तीनों स्टेट का विकास हुआ है। तो छत्तीसगढ़ तो नया स्टेट बना, <clears throat> हमारा जो बिंद है, बिंद पहले से था, 48 से 56 तक था, उसका अस्तित्व था, धोखा किया गया, छल किया गया, कपट किया गया, झूठे प्रलोभन दिए गए, झूठे आश्वासन दिए गए और बिंद का विलय मध्य प्रदेश में कर दिया गया। अब जो दौर है, अब लोग परेशानी महसूस करते हैं। बिंद में स्कूल नहीं, कॉलेज नहीं, पढ़ाई की व्यवस्था नहीं, दवाई की व्यवस्था नहीं, सड़कें नहीं, सिंचाई की व्यवस्था नहीं, सब लोग परेशान हैं। ऐसी स्थिति में बिंद के लोग अब ये बोलते हैं कि हमारा बिंद हमें वापस लौटा दो, बिंद सक्षम है, समृद्ध है। मोदी जी जो बोलते हैं कि आत्मनिर्भर हिंदुस्तान, आत्मनिर्भर भारत, संपन्न भारत, वही स्थिति बिंद की है। यदि बिंद प्रदेश बना दिया जाए, अटल जी के सपनों को मोदी जी पूरा कर दें कि छोटे राज्य बने, राज्य का भी तमाम स्टेट बनना भी है, तमाम स्टेट बनाए भी जा रहे हैं, तो बिंद प्रदेश के लोगों की अब डिमांड है कि जो हमारे साथ धोखा होना था वो हो चुका, हमारा विकास नहीं हुआ, जो शर्तें की गई थी उन शर्तों का पालन नहीं किया गया, तो विंध्य प्रदेश का पुनर्निर्माण कर दिया जाए, विंध्य प्रदेश आत्मनिर्भर और समृद्ध विंध्य कहलाएगा।
तो इसका मतलब यह है विधायक जी कि आप मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की विकास की नीतियों से संतुष्ट नहीं हैं।
नहीं, विकास होगा, विकास चलता रहता है। जो जहां नेता सक्षम है, समृद्ध है, वो अपने क्षेत्र में काम करा रहे हैं। मैं मालवा निमाड़ के नेताओं को धन्यवाद बधाई देता हूं। आज इंदौर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर का शहर लगता है। इंदौर जो है हिंदुस्तान में स्वच्छता में नंबर एक लगातार बन, बनता जा रहा है। तो मैं यहाँ के नेताओं को धन्यवाद देता हूँ, मैं gwalior चंबल के नेताओं को धन्यवाद देता हूँ, मैं भोपाल होशंगाबाद मुख्यमंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ। अब बेचारे जो बिंद के लोग हैं, बेचारे जो बुंदेलखंड के हैं, बेचारे महाकौशल के हैं, ये कहाँ जाए बेचारे, इनको कौन देखे? तो इन क्षेत्रों की जगह यहाँ नेता नेताओं की कमी है, लीडरशिप की कमी है, लीडर कमज़ोर हैं, नेता बेचारे धंधेबाज हैं, टिकट की चिंता, दल की चिंता, तो कोई बोल नहीं पाता, कह नहीं पाता। तो बिंद की उपेक्षा हुई है, बिंद का नुकसान हुआ है। फिर जब बता रहे थे, प्रमाण दे रहा हूँ कि पढ़ाई की व्यवस्था नहीं, दवाई की व्यवस्था नहीं, तो ये तमाम कमियां हैं। इसलिए लोग अब ये जन आंदोलन बनता जा रहा है, जनता की डिमांड बनती जा रही है, तो बिंद बनाना पड़ेगा।
जी हाँ, निश्चित तौर पे तो ये थे बीजेपी से विधायक नारायण त्रिपाठी जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि बिजली कटौती को लेकर मध्य प्रदेश में ये समस्या समाप्त होनी चाहिए, क्योंकि जनता जो है वो काफ़ी परेशान है और इसका निराकरण जल्द से जल्द सरकार को करना चाहिए। कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ युवराज सिंह पराउत की रिपोर्ट, MP NEWS इंदौर।